Hello friends, welcome to our channel Future Online Classes. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे deled 2nd year से जुड़े महत्वपूर्ण पेपर जो आपका S9 होता है Method Paper। तो हम लोग इस वीडियो में Method Paper जो आपका गणित का है उसके इकाई वन को देखेंगे, जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, जिसमें हम लोग को जानना है क्या पढ़ना है हम लोग को इकाई वन में उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित के उद्देश्य एवं पाठ्यक्रम के बारे में हम लोग को पढ़ना है इस इकाई में। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होगा, खासकर सेकेंड ईयर के बच्चों के लिए, क्योंकि आपको S9 में क्या होता है, इसका एग्जाम भी देना होता है और आपके असाइनमेंट भी बनाने होते हैं। तो आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है, तो वीडियो में बने रहे, वीडियो को ध्यान से देखें। तो हम लोग आज का जो पहला पॉइंट्स है, क्या है पहला पॉइंट्स इस यूनिट का इकाई वन का, उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित सीखने के क्या-क्या उद्देश्य होते हैं। तो आइए हम जानते हैं एक एक करके क्या-क्या उद्देश्य होते हैं, जिसमें आपका पहला पॉइंट है उद्देश्य के रूप में क्या है आपका, गणित की शिक्षा का मुख्य उद्देश्य बच्चों का गणितीयकरण कर उनकी क्षमताओं का विकास करना होता है। यानी कि जो आपका गणित का जो उद्देश्य क्या होता है, मुख्य उद्देश्य बच्चों के अंदर क्या करना है, गणितीयकरण करना है, ताकि बच्चे क्या कर सके, अपनी क्षमताओं का विकास कर सके, गणित का हल कर सके। नेक्स्ट आपका पॉइंट है दूसरा पॉइंट, बच्चों के साधनों को विकसित करना ताकि वह गणितीय ढंग से सोच सके एवं तर्क कर सके, मान्यताओं के तार्किक परिणाम निकाल सके और अमूर्त को समझ सके। यानी कि बच्चों के अंदर क्या करना है, वैसी क्षमताओं का विकास करना है ताकि बच्चे सही ढंग से सोच सके, गणित के प्रति अच्छी ढंग से क्या कर सके, तर्क कर सके और आंसर के रूप में यानी कि उसका परिणाम भी निकाल सके और अमूर्त को भी समझ सके, ताकि बच्चे क्या कर सके, अच्छे से गणित का सोल्यूशन निकाल सके, अपने जीवन में उसका प्रयोग कर सके। नेक्स्ट आपका तीसरा पॉइंट है, बच्चे गणित को ऐसा विषय माने जिस पर वे आपस में बात कर सकते हैं, जिससे संप्रेषण हो सकता है। यानी क्या करना है, बच्चों को गणित को एक ऐसा विषय मानने के लिए क्या करना है, प्रेरित करना है, ताकि बच्चों को गणित क्या लगे, एक आसान विषय लगे और अच्छा लगे, ताकि वह इसमें एक अच्छे ढंग से क्या कर सके, सवालों को समझ सके और हल निकाल सके और एक दूसरे से क्या कर सके, बातचीत के माध्यम से गणित सीखने का प्रयास करे। नेक्स्ट आपका चौथा पॉइंट है, बच्चे गणित से भयभीत होने की बजाय उसका आनंद उठाए। क्या करना है आपको एक शिक्षक के रूप में, बच्चों को गणित से प्रति बच्चों को क्या करना है, गणित के प्रति आपको भयभीत नहीं करना, डर का माहौल पैदा नहीं करना है। बच्चों को क्या बताना है कि गणित एक आसान विषय होता है, आप लोग पढ़ेंगे तो अच्छे से सीख जाएंगे। यानी कि गणित को क्या करना है, एक, एक मतलब <clears throat> आनंद के रूप में बच्चों को पढ़ाना है, ताकि बच्चों को क्या हो जाए, इसको पढ़ने में मज़ा आए, एंजॉय करे और अच्छे से गणित को सीख सके। क्योंकि अपने समाज में अभी क्या है वर्तमान में कि गणित एक कठिन विषय है, जिससे बच्चे क्या होते हैं, गणित से भागते हैं। तो आप एक शिक्षक के रूप में क्या करेंगे, बच्चों को गणित ऐसे पढ़ाएंगे ताकि बच्चों को क्या कर सके, आसानी से समझ आ सके और बच्चों को गणित पढ़ने में मज़ा आए। तो भी जाकर आप क्या होंगे, एक सफल शिक्षक के रूप में आप सामने आएंगे। तो बच्चों को ऐसे पढ़ाने के लिए क्या करना है, आपको बहुत सारे उपाय करने होंगे, बहुत सारे शिक्षण विधियों का प्रयोग करना होगा ताकि बच्चे सही ढंग से गणित का आनंद ले सके। नेक्स्ट आपका है पांचवा पॉइंट, बच्चे महत्वपूर्ण गणित सीखें। गणित में सूत्रों एवं यांत्रिक प्रक्रियाओं से आगे भी बहुत कुछ है। यानी कि बच्चों को क्या करना है, गणित सिर्फ यानी कि किताब वाला गणित सिखाना है, क्योंकि किताब से आगे भी बहुत सारे गणित होते हैं जिसका जीवन में हम लोग क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं।
तो बच्चों को गणित के क्या करना है, किताब के अलावा बहुत सारे भी चीज़ों के बारे में जानकारी देना है ताकि बच्चे एक मतलब वैज्ञानिक ढंग से सोच सके, यानी कि साइंटिफिक तरीके से क्या कर सके, सोच सके, सोल्यूशन उसका निकालने का प्रयास कर सके। नेक्स्ट आपका छठा पॉइंट, बच्चे सार्थक समस्याएं उठाए और उन्हें हल करे। क्या करे बच्चे, मतलब बुक का जो भी सोल्यूशन करना है, यानी कि जो भी कठिन सवाल उसको क्या कर सके बच्चे, उसका हल करने का भी प्रयास करे। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, नेक्स्ट आपका क्या पॉइंट है, बच्चे अमूर्त का प्रयोग संबंधों को समझने, संरचनाओं को देख पाने और चीज़ों का विवेचन करने, कथनों की सत्यता और असत्यता को लेकर तर्क करने में स्पष्ट कर पाए। यानी क्या करना है, बच्चों को अमूर्त चीज़ों के बारे में जानकारी देना है ताकि बच्चे क्या कर सके, चीज़ों को समझ सके, उसके बारे में क्या कर सके, विश्लेषण कर सके, उसके कथनों के प्रति मतलब क्या उसका सत्य है कि असत्य है, ये सभी जानकारी लेकर क्या कर सके, प्राप्त कर सके। तो ऐसे लिए क्या करना होगा, बच्चों को सही ढंग से गणित को पढ़ाने के लिए हम लोगों को क्या करना होगा, प्रयास करना होगा। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, लाभप्रद क्षमताओं का विकास, विशेषकर अंक ज्ञान से जुड़ी क्षमताएं, सांख्यिक संक्रियाएं, माप, दशमलव एवं प्रतिशत की समझ। यानी कि जो आपका <clears throat> उच्च प्राथमिक स्तर का जो बुक होता है गणित का, उसमें क्या होता है, बच्चों को अंक से जुड़ी भी ज्ञान दिया जाता है, साथ साथ क्या होता है, बच्चों के अंदर सांख्यिकी ज्ञान भी दिया जाता है, संक्रियाएं मान भी या फिर संक्रियाएं माप भी जानकारी भी दी जाती है, दशमलव की जानकारी दी जाती है आपका, और नेक्स्ट क्या होता है आपका प्रतिशत की जानकारी दी जाती है, यानी कि परसेंटेज की भी जानकारी बच्चों को दी जाती है उच्च प्राथमिक स्तर पर। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, बच्चे गणित की मूल संरचना को समझे, जैसे आपका होता है अंक गणित, बीज गणित, रेखा गणित, त्रिकोणमिति आदि की मूल संरचना तथा दैनिक जीवन में इनका उपयोग कर सके। यानी कि जो आपके बच्चे होते हैं उच्च प्राथमिक स्तर के सिक्स टू एट के, तो उनके बुक में क्या होता है आपका अंक गणित होता है, बीज गणित होता है, रेखा गणित होता है, त्रिकोणमिति होता है। तो इसके माध्यम से क्या होता है, बच्चे अपने दैनिक जीवन में इसका क्या कर सके, प्रयोग कर सके और उनके सवालों को हल करने का भी प्रयास करें ताकि आप चीज़ों को आसानी से बच्चे समझ सके। नेक्स्ट आपका पॉइंट है दसवां नंबर, समस्या समाधान की युक्तियाँ स्वयं से ढूंढ सके। यानी कि आप एक शिक्षक रूप में क्या करेंगे, बच्चों के अंदर एक ऐसा मतलब माहौल क्रिएट करेंगे ताकि बच्चे क्या कर सके, खुद से समस्याओं का हल ढूंढने का प्रयास करें। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, गणित सीखने के उद्देश्य से बच्चों के अंदर सामुदायिक जीवन में गणित का प्रयोग, नैतिक मूल्यों का विकास, सांस्कृतिक विकास, जीविकोपार्जन संबंधी मूल्य और वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास हो होता है। ठीक है, यानी कि जो गणित का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, बच्चों के अंदर एक कम्युनिटी मतलब जो आपका होता है सामुदायिक, सामुदायिक, सामुदायिक जीवन होता है, या फिर आपका जो समाज में रहने, चलने फिरने, खाने का जो भी मतलब नियम होता है, बच्चे उसके द्वारा भी गणित का अध्ययन कर सकते हैं। क्या होता है आगे बच्चे के अंदर क्या होता है आपका नैतिक मूल्य का भी विकास होता है, सांस्कृतिक भी विकास होता है, और बच्चे क्या करते हैं गणित के प्रयोग में अपना जीविकोपार्जन भी अच्छे ढंग से कर पाते हैं और अपने वैज्ञानिक दृष्टिकोण का भी विकास कर लेते हैं गणित के माध्यम से। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, स्कूली गणित का सीमित लक्ष्य होता है लाभप्रद क्षमताओं का विकास, विशेषकर अंक से जुड़ी क्षमताएं, सांख्यिकी माप, दशमलव, प्रतिशत, यानी कि जो आपका किताब में जो भी चैप्टर दिए रहते हैं बच्चे सिर्फ उतना ही पढ़ते हैं, लेकिन उससे हटके भी आपको पढ़ाना है ताकि जीवन में बच्चे अपने गणित का प्रयोग कर सके। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, क्या आपका पॉइंट है, स्कूली गणित सभी तत्वों, अमूर्त की प्रणाली, संगठन और सामान्यीकरण के लिए मुहैया करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, क्या पढ़ना आपका नेक्स्ट पॉइंट, उच्च प्राथमिक स्तर के लिए गणित का पाठ्यक्रम तथा उसके आधार, यानी कि जो आपका उच्च प्राथमिक स्तर होता है सिक्स टू एट, उसमें आपको क्या क्या मतलब पाठ्यक्रम के रूप में आपको शामिल करना है और उसका क्या क्या आपका आधार होगा, यानी कि उसका क्या क्या बेस होगा। तो ये इसमें आपका पहला बिंदु क्या है आपका, उच्च प्राथमिक स्तर तक आते आते बच्चों में गणित की अवधारणाओं के मूर्त संकल्पनात्मक क्या होता है, विकसित हो चुकी होती है। प्राथमिक कक्षाओं में अंकों से जुड़े गणितीय खेल, पहेलियाँ तथा कथाएँ बच्चों को इन संबंधों को बनाने में मदद करती है और उनकी रोज़मर्रा की समझ को भी निर्माण करती है। यानी कि जो बच्चा होता है, जो क्या होता है आपके प्राथमिक स्तर पर क्या होता है, गणित सीखता है, तो वहाँ से बच्चे अंकों के बारे में, मूर्त संकल्पनाओं के बारे में और बहुत सारे खेल के माध्यम से, बहुत सारे पहेलियों के माध्यम से और कथाओं के माध्यम से क्या करते हैं बच्चे गणित को सीख लेते हैं। लेकिन जैसे ही वो क्या होते हैं उच्च प्राथमिक स्तर पर आते हैं, यानी कि जैसे ही क्लास उनका सिक्स सेवन एट आता है, तो बच्चे क्या होते हैं उन सभी चीज़ों को क्या करते हैं अपने जोड़ कर, यानी कि पूर्व ज्ञान को जोड़ कर क्या करते हैं नए ज्ञान को सीखने का प्रयास करते हैं। तो ये क्या हो गया आपका, ऐसे मतलब इस तरह पाठ्यक्रम का निर्माण होता है। यानी कि पिछले वाले जो भी बच्चे पढ़े होते हैं उनका क्या होता है धीरे धीरे आगे बढ़ाया जाता है ताकि बच्चे पीछे वाले से जोड़ जोड़ कर आगे बढ़ने का प्रयास करें और चीज़ों को बारीकी से सीखने का भी प्रयास करें। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, उच्च प्राथमिक स्तर के पाठ्यक्रम में गणित की उन्हीं अवधारणाओं को परिष्कृत की जाती है जिससे बच्चों में गणितीय समझ की स्थापना की जा सके। जो आपका उच्च प्राथमिक स्तर पर होता है, जो पाठ्यक्रम होता है कैसा होता है जिससे बच्चों के अंदर क्या कर सके हम लोग गणितीय समझ की स्थापना कर सके। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, उच्च प्राथमिक स्तर के पाठ्यक्रम में दैनिक जीवन से संबंधित आधारों पर आधारित होता है। कैसा रहता है आपका जो उच्च प्राथमिक स्तर का जो गणित का बुक होता है कैसा होता है आपका, वो दैनिक जीवन से संबंधित क्या होता है बेस्ट रहता है, जिससे बच्चों का क्या हो सके सर्वांगीण विकास हो सके। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, पाठ्यक्रम में अंक गणित, बीज गणित, स्थानिक समझ यानी कि स्पेटेलियस अंडरस्टैंडिंग, लाभ हानि, ज्यामितीय आकृतियों के गुण, राशियों की तुलना, द्विविमीय और त्रिविमीय आकृतियों के निरूपण जैसे अवधारणाओं का विस्तार होता है। यानी कि जो आपका बुक होता है क्लास सिक्स टू एट का जो आपका होता है उसमें क्या होता है आपके अंक गणित होते हैं, बीज गणित होते हैं, स्थानिक मान होता है, लाभ हानि होते हैं आपके, ज्यामितीय आकृतियों के गुण होते हैं, बहुत सारे आपके शेप्स के बारे में पढ़ना होता है, राशियों की तुलना होता है, द्विविमीय यानी कि टू डी और आपका थ्री डी फिगर के बारे में बच्चों को जानना होता है। और धीरे धीरे क्या होता है आपका लेवल बढ़ते जाता है ताकि बच्चे चीज़ों को आसानी से समझते जाते हैं धीरे धीरे और आगे उनका लेवल बढ़ता जाता है। नेक्स्ट आपका आगे है पॉइंट, इसके पाठ्यक्रम के प्रमुख तत्वों एवं उनके आधार को हम निम्न प्रकार से समझ सकते हैं। यानी कि जो आपका क्लास सिक्स टू एट का जो पाठ्यक्रम होता है उसमें बहुत सारे तत्व होते हैं, उनके बहुत सारे आधार होते हैं। तो आइए हम लोग जानते हैं सबसे पहले जो आपका पहला क्या आधार होता है आपका अंक गणित एवं बीजगणित। इसमें क्या होता है, बच्चों को क्या पढ़ना होता है, क्लास सिक्स टू एट के बच्चों को पैटर्न की जानकारी पढ़ना होता है, पैटर्न खोजना होता है, आपके सम संख्या हो गए यानी कि even number, odd number, prime number यानी कि आपका अभाज्य संख्या हो गया। नेक्स्ट आपका होता है विभाज्यता का परीक्षण होता है, यानी कि आपका क्या होता है, आपका डिविजिबिलिटी ऑफ टेस्ट बच्चों को जानना होता है, चरों का प्रयोग पढ़ना होता है, रैखिक समीकरणों को बनाना होता है, उसका हल करना होता है। नेक्स्ट आपका आगे है आकार, स्थानिक समझ और माप, यानी कि जो आपका क्लास सिक्स टू एट के जो बुक होते हैं उसमें क्या क्या पढ़ने होते हैं आपके, तो आप लोगों ने ऊपर देखा भी क्या क्या होता है आपका पैटर्न पढ़ना होता है, सम संख्या, विषम संख्या, अभाज्य संख्या, विभाज्यता का परीक्षण हो गया, आपका चरों का उपयोग हो गया, रैखिक समीकरण हो गया, उसको बनाना, उसका हल करना। नेक्स्ट आपका गुणनखंड भी बच्चों को पढ़ना होता है। और नेक्स्ट आपका क्या पढ़ना होता है, आकार, स्थानिक समझ और माप के बारे में, जिसमें आपका क्या क्या आ जाएंगे, आपके त्रिभुज हो जाएंगे, वृत्त हो जाएंगे, चतुर्भुज हो जाएंगे, आपके सममिति यानी कि सिमेट्री हो जाएगा, क्षेत्रफल हो गया आपका और परिमाप हो गया, ठीक है। नेक्स्ट आपका तीसरा है दृश्य अधिगम, यानी कि बच्चों को क्या करना है, बच्चों को दृश्य के द्वारा भी पढ़ाना है, बहुत सारी चीज़ों को बताना है, दिखाकर समझाना है ताकि बच्चे आसानी से गणित को सीख सके, जिसमें आपका हो गया कैलेंडर हो गया, समय सारणी बच्चों को पढ़ना होगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका ग्राफ हो गया, यानी कि आपका घड़ी भी हो गया, ठीक है। टाइम के बारे में बच्चों को भी पढ़ाना होगा तो कैसे पढ़ाएंगे हम लोग, घड़ी दिखाकर पढ़ाएंगे। नेक्स्ट आपका कैलेंडर हो गया और आपका ग्राफ हो गया। ग्राफ के माध्यम से बच्चे क्या होते हैं, देखकर चीज़ों को सीखते हैं। कैलेंडर से क्या करते हैं बच्चे, चीज़ों को देखते हैं और उसके बाद अपने क्या करते हैं, बताते हैं कि आज कितनी तारीख है, कल कौन सा दिन होगा। तो ये सब कैसे होता है आपका कैलेंडर के माध्यम से होता है। तो बच्चों को दिखाकर भी हम लोग चीज़ों को आसानी से पढ़ा सकते हैं और ये सब आपके क्लास सिक्स टू एट के बुक में आपके क्या होते हैं, शामिल रहते हैं। तो उच्च प्राथमिक स्तर के बुक काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। और जो आपका वन टू फाइव होता है उसमें क्या होता है, बच्चे चीज़ों को आसानी से सीखते हैं, समझते हैं और सिक्स टू एट में क्या करते हैं, उस चीज़ों को आगे आगे धीरे धीरे बढ़ाते हैं और उसका लेवल क्या होता है, अप होते जाता है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है उच्च प्राथमिक स्तर की गणित की पाठ्य पुस्तकों की समझ, यानी आपको अब क्या समझना है कि जो आपका उच्च प्राथमिक स्तर होते हैं यानी कि सिक्स टू एट, उसमें जो गणित का बुक होता है उसके पाठ्य पुस्तकों को कैसे कैसे हम लोगों को पढ़ाना चाहिए, कैसे कैसे बच्चों को बुक को बारे में जानकारी प्रदान करना है और कैसे कैसे चीज़ों को आसान तरीके से प्रस्तुत करना है बच्चों को ताकि बच्चे समझ सके। तो जिसमें आपका पहला पॉइंट है, पाठ्य पुस्तकें विद्यालय या कक्षा में छात्रों तथा शिक्षकों के लिए विशेष रूप से तैयार की जाती है जो विषय से संबंधित पाठ्य वस्तुओं का प्रस्तुतिकरण करती है। यानी कि जो आपका पाठ्य पुस्तकें होता है, क्या होता है आपका, वो विद्यालय या कक्षा में छात्रों तथा शिक्षकों के लिए क्या होता है, विशेष रूप से तैयार की जाती है जो विषय से संबंधित क्या होता है आपका, जो पाठ्य पुस्तक क्या होता है, जो भी विषय होता है उससे संबंधित क्या होता है, उसमें पाठ्य वस्तु रहते हैं और बच्चे उन चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं और शिक्षक क्या करते हैं, उस चीज़ों को पढ़ाते हैं। तो जो आपका पाठ्य पुस्तक होता है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है शिक्षक के लिए भी और बच्चों के लिए, ताकि बच्चे सीख सके और शिक्षक उसे पढ़ा सके आसान तरीके से, ताकि बच्चे उसके अपने जीवन में प्रयोग कर सके। तो पाठ्य पुस्तकें क्या है आपके अहम रोल निभाते हैं बच्चों के जीवन में।
नेक्स्ट आपका पॉइंट है, पाठ्य पुस्तक की आवश्यकता मार्गदर्शन के लिए पड़ती है। यानी कि कोई बच्चा अगर पढ़ना चाहता है तो शिक्षा की जरूरत तो है ही, साथ साथ क्या होता है उसके लिए पाठ्य पुस्तक की भी बहुत ज़रूरत है, ताकि बच्चे क्या कर सके, खुद से सेल्फ स्टडी कर सके, चीज़ों को समझ सके, चीज़ों को पढ़ सके और उसे सीख सके। नेक्स्ट आपका तीसरा पॉइंट इसमें है, क्या है आपका, पाठ्य पुस्तकें मात्र सूचना आधारित न होकर बच्चों को चिंतन एवं खुद से करके सीखने अर्थात ज्ञान का सृजन करने का अवसर देने वाले दृष्टिकोण पर आधारित होनी चाहिए। यानी कि जो भी बच्चे का पाठ्य पुस्तक होता है क्लास सिक्स टू एट का, उसमें क्या होता है, आपको बच्चों को सिर्फ सूचना के बारे में नहीं देना है कि बच्चों को सिर्फ ये चीज़ें बता दिए, ये चीज़ें बच्चे जान गए, ऐसा नहीं करना है। पाठ्य पुस्तक बच्चों के लिए ऐसा बनाना है ताकि बच्चे क्या कर सके, उसके बारे में चिंतन कर सके और खुद उस चीज़ों को समझने का प्रयास करे और नए नए ज्ञान को क्या कर सके, वो अवसर के रूप में बदले, नए नए ज्ञान को सृजन करे अपने अंदर और चीज़ों के बारे में अच्छे से समझ सके और नए नए दृष्टिकोण पैदा करे, ताकि हम लोग क्या कर सके, बच्चों को आसानी से समझा सके और बच्चे आसानी से समझ सके। तो पाठ्य पुस्तक को सिर्फ सूचना का एक मतलब भंडार नहीं मानना है, क्या करना है, बच्चों के अंदर ऐसी पाठ्य पुस्तकों का निर्माण करना है, ऐसी पाठ्य पुस्तकें बच्चों के लिए प्रस्तुत करना है ताकि बच्चे उसके बारे में चिंतन करें, खुद से उसको क्या कर सके, सीखने का प्रयास करे और उसके बारे में नए नए ज्ञान के रूप में क्या कर सके, सृजन करे, जो बच्चे के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, उनके जीवन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, वर्तमान शिक्षा में बदलते शैक्षिक अंतर्दृष्टि विचारों एवं शोध करने एवं उससे प्राप्त नतीजों के आधारों पर पाठ्य पुस्तकों को समय समय पर बदलने की आवश्यकता है। यानी कि जो आपका पाठ्य पुस्तक होता है उसे क्या करना है, उसमें समय समय पर क्या करना है, बदलाव भी लाना है। क्योंकि जैसे जैसे माहौल हम लोग नए नए ज़माने में जा रहे हैं, नए नए युग में प्रवेश कर रहे हैं, वैसे वैसे क्या हो रहा है, सीखने का तरीका ये बच्चों का बदल रहा है। अभी जैसे कि हम लोग क्या कर सकते हैं, बच्चों को खेल के माध्यम से, गतिविधि के माध्यम से, तो हम लोग को पुस्तक भी क्या करना है, उसी ढंग का बनाना है जिसमें बच्चे क्या हो, ज़्यादा से ज़्यादा पिक्चर हो, जिसे मतलब बच्चे पिक्चर को देखकर क्या कर सके, समझ सके, बहुत सारे एक्टिविटी द्वारा उसमें गणित के बारे में जानकारी प्राप्त हो, ताकि बच्चे एक्टिविटी के बेस्ट पे गणित को सीख सके। तो हम लोग क्या करना है, बच्चे के अनुरूप समय समय पर क्या करना है, गणित के पाठ्य पुस्तक में बदलाव करते रहना है। पाठ्य पुस्तकें बच्चों को सीखने के लक्ष्य को ध्यान में रखकर तैयार किया जाता है। यानी कि जो आपका पाठ्य पुस्तक होता है कैसा बनाना है, वैसा बनाना है ताकि बच्चे उसके उस चीज़ों के बारे में सीख सके। सिर्फ ऐसा नहीं कि बना दिए बच्चे उसे कुछ सीख ही नहीं रहे हैं, तो ऐसा पाठ्य पुस्तक का कोई काम नहीं है। पाठ्य पुस्तक ऐसा बनाना ताकि बच्चे उसे पढ़े और उसे सीखने का प्रयास करे और अच्छे से उस ढंग से सीख सके, सही ढंग से सीख सके। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, आज की संपूर्ण शिक्षा ही पाठ्य पुस्तकों पर ही आधारित है। आज का जो शिक्षा है कैसे किस पर आधारित है, आपके पाठ्य पुस्तक पर ही आधारित है। पाठ्य पुस्तकें शिक्षा के मुख्य साधन के रूप में प्रयोग की जाती है। यानी कि जो शिक्षा का मुख्य साधन क्या आपका, वो पाठ्य पुस्तक हो सकता है और है भी। नेक्स्ट आपका है, अंततः वर्तमान में पाठ्य पुस्तकों का अत्यधिक महत्व है। सभी कक्षाओं के लिए पाठ्य पुस्तकें अनिवार्य है। यानी कि आपके कोई भी स्कूल, सरकारी प्राइवेट कोई भी हो, उसमें क्या है, हर वर्ग में क्या है, पुस्तक अवेलेबल है और बच्चों के लिए पुस्तक लेना जरूरी है ताकि बच्चे पुस्तक को घर पे पढ़ सके, सीख सके, स्कूल में पढ़े। तो पाठ्य पुस्तक क्या काफ़ी ज़रूरी है प्रत्येक बच्चे के लिए। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, पाठ्यपुस्तक शिक्षक के कार्य की परिपूरक होती है, यानी कि शिक्षक के कार्य को आसान करने के लिए क्या होता है, पाठ्यपुस्तक की जरूरत पड़ती है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, पाठ्यपुस्तक अध्यापकों के लिए पुस्तकें शिक्षित करने का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, पाठ्यपुस्तक की अवधारणाओं को शिक्षक सरल तरीके से बच्चों को स्पष्ट करते हैं, यानी कि जो आपका पाठ्यपुस्तक होता है ये क्या करते हैं, शिक्षक क्या करते हैं, बच्चों को उसे सरल तरीके से क्या करते हैं, प्रस्तुत करते हैं ताकि बच्चे पाठ्यपुस्तक को समझ सके और उसके बारे में जानकारी ग्रहण कर सके। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, ज्ञान को व्यवस्थित करने में पाठ्यपुस्तक सहायक होती है, यानी कि बच्चों का जो ज्ञान होता है उसको क्या करना, व्यवस्थित करने में पाठ्यपुस्तक की काफ़ी अहम रोल होती है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, परीक्षा लेने में पाठ्यपुस्तक शिक्षकों के लिए सहायता करती है, यानी कि अगर क्लास में पढ़ाई हो रही है और सेशन में लास्ट के अंत में क्या होता है, परीक्षा होती है, तो बच्चों को जो परीक्षा होती है उसमें पाठ्यपुस्तकों से ही प्रश्न क्या करते हैं, शिक्षक सेट करते हैं। और बच्चे क्योंकि साल भर पाठ्यपुस्तक को ही पढ़ते हैं तो क्वेश्चन भी लाजमी है कि वहीं से सेट होगा, तो बच्चे भी बुक को अच्छे से पढ़ते हैं, शिक्षक भी बुक को पढ़ते हैं। और शिक्षक भी कहाँ से क्वेश्चन देते हैं एग्जाम में, तो पाठ्य पुस्तक से ही देते हैं और पाठ्यक्रम से जुड़ा हुए सवाल देते हैं ताकि बच्चे उसका हल कर सके। तो ये क्या है, आपका पाठ्य पुस्तक एक अच्छा मतलब साधन है जिससे बच्चे का क्या हो सके, मूल्यांकन हो सकता है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, उच्च प्राथमिक स्तर पर विभिन्न गणितीय अवधारणाओं जैसे परिमेय संख्याएं, ज्यामितीय आकृतियाँ, आंकड़ों का प्रबंधन, राशियों की तुलना, बीजीय व्यंजक, घात, घातांक, क्षेत्रमिति, गुणनखंड आदि से संबंधित अध्यायों द्वारा दैनिक जीवन से संबंधित गतिविधियों एवं समस्याओं और उन्हें हल करने के तरीकों का समावेश पाठ्यपुस्तक में किया जाता है या फिर किया गया है। यानी कि जो आपके उच्च प्राथमिक स्तर के जो गणित के बुक होते हैं उसमें क्या क्या आपके होते हैं, परिमेय संख्याएं होते हैं, ज्यामितीय आकृतियों के बारे में होता है, आंकड़ों का प्रबंधन होता है, राशियों की तुलना होता है, बीजीय व्यंजक होते हैं आपके, घात हो गए, घातांक, क्षेत्रमिति, गुणनखंड। इससे क्या होता है, बच्चों के अंदर मतलब ऐसे पाठ्य पुस्तक होते हैं जिसमें क्या होता है, बच्चों को दैनिक जीवन से संबंधित घटनाओं के ऊपर क्या होता है, आधारित होता है, जिससे बच्चे क्या कर सकते हैं, अपने वातावरण के माध्यम से सीख सकते हैं, अपने आसपास के जुड़े हुए चीज़ों से क्या कर सकते हैं, रिलेट करके गणित के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, गणित उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण मूल्यांकन, सीखने के संकेतक तथा सीखने की योजना। यानी कि जो आपका उच्च प्राथमिक स्तर पर जो गणित का शिक्षण होता है उसमें कैसे कैसे मूल्यांकन होते हैं, सीखने के संकेतक क्या होते हैं और सीखने की योजना कैसे बनाए जाते हैं। तो आइए सबसे पहले जानते हैं हम लोग गणित शिक्षण के मूल्य, यानी जो आपका गणित शिक्षण होता है उच्च प्राथमिक स्तर पर उसका मूल्य क्या क्या होता है, उसका वैल्यू क्या है। तो इसमें आपका पहला पॉइंट्स क्या है, गणित शिक्षण द्वारा मुख्य रूप से निम्नलिखित मूल्यों या लाभों की प्राप्ति हो सकती है। यानी कि बच्चों को गणित पढ़ाते हैं हम लोग एक शिक्षक के रूप में, तो बच्चों से क्या सीख सकते हैं या फिर उनमें कैसा कैसा विकास हो सकता है। तो आपका पहला क्या होगा, उसमें बौद्धिक मूल्य के विकास हो सकता है, ठीक है, बच्चे के अंदर क्या हो सकता है, आपका इंटेलेक्चुअल वैल्यू डेवलप होगा। नेक्स्ट आपका क्या होगा, प्रयोगात्मक मूल्य बच्चे के अंदर क्या हो जाएगा, डेवलप हो जाएगा, प्रैक्टिकल वैल्यू बढ़ जाएगी बच्चों के अंदर, बहुत सारी चीज़ों को क्या करेंगे, प्रयोग करना सीखेंगे। नेक्स्ट क्या होगा आपका, अनुशासन संबंधी मूल्य बच्चों के अंदर डेवलप होगा, नैतिक मूल्य बच्चों के अंदर क्या हो जाएगा, विकास होगा। नेक्स्ट आपका हो जाएगा सामाजिक मूल्य, ठीक है, सोशल वैल्यू भी बच्चों के अंदर क्या हो जाएगा, डेवलप होगा गणित के शिक्षण से।
नेक्स्ट आपका है सांस्कृतिक मूल्य। नेक्स्ट क्या आपका सौंदर्यात्मक या कला, कलात्मक मूल्य, यानी कि एस्थेटिक वैल्यू भी बच्चों के अंदर क्या डेवलप हो जाएगा गणित शिक्षण से। नेक्स्ट आपका क्या हो जाएगा, जीविकोपार्जन संबंधी मूल्य, ठीक है, यानी कोई भी बच्चा क्या कर सकता है, गणित पढ़ के क्या सकता है, शिक्षक शिक्षक बन सकता है और पैसा भी अर्जित कर सकता है। तो गणित का ज्ञान बच्चों के अंदर देना काफ़ी ज़रूरी है। नेक्स्ट आपका है मनोवैज्ञानिक मूल्य, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्या है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण से संबंधित मूल्य। और आपका लास्ट क्या है, अंतर्राष्ट्रीय मूल्य, यानी कि इंटरनेशनल वैल्यू। तो आप लोग देख सकते हैं गणित का काफ़ी महत्वपूर्ण अहम रोल है। तो गणित को हम लोग कहीं से भी कम नहीं आंक सकते, क्योंकि गणित के माध्यम से ही हम लोग सभी चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। तो गणित एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। तो बच्चों को गणित को आप लोग आसान से पढ़ाएँ ताकि बच्चे गणित को सीख सके। नेक्स्ट आपका है पॉइंट उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण, ठीक है। तो इसमें आपका पहला बिंदु क्या है, गणित शिक्षण के लिए उपयुक्त वातावरण होना काफ़ी ज़रूरी है। यानी कि बच्चों को गणित पढ़ाना है तो बच्चों को क्या करना है, एक गणितीय माहौल बनाना है ताकि बच्चे गणित के बारे में सीख सके। नेक्स्ट आपका है गणित शिक्षण के लिए विभिन्न विधियों का प्रयोग करें, यानी कि अगर आप बच्चों को गणित पढ़ा रहे हैं तो बहुत सारी विधियों के माध्यम से बच्चों को पढ़ाएँ। नेक्स्ट आपका है बच्चों को समस्या हल करने का मौका देना, यानी कि बच्चों को क्या करना है, बोर्ड पे बुलाकर सवाल को हल करवाना है और खुद से घर पे, घर से भी हल करने का क्या करना है, प्रोत्साहित करना है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है गणित में बच्चों को समस्याएँ दैनिक जीवन से संबंधित होना चाहिए ताकि आसानी से समझ सके और हल कर सके। यानी कि जो गणित का पुस्तक होता है या फिर गणित के जो भी आप सवाल बच्चों को देंगे, कैसा देंगे, वैसा देंगे ताकि बच्चे आसानी से उसका हल कर सके और उसके दैनिक जीवन से जुड़ा हुआ होना चाहिए। नेक्स्ट आपका पॉइंट है बच्चों की त्रुटियों को एक संसाधन के रूप में समझना, ठीक है। यानी कि जो बच्चे गलती करते हैं उसको डांटना नहीं है, क्या करना है, उसको एक रिसोर्स के रूप में लेना है, ठीक है, ताकि बच्चों को हम लोग क्या कर सके, समझा सके कि गलती आपका यहाँ पे है, आप इसे ऐसे सही करें या फिर ऐसे ऐसे करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो कभी भी गलती पे बच्चों को डांटना नहीं है, क्या करना है, उसे समझाना है, उसको सही ढंग से तरीके से क्या करना है, बच्चों को समझाइए ताकि बच्चे उसे आसानी से उसका निदान निकाल सके। नेक्स्ट आपका पॉइंट है बच्चों को खेल गतिविधियों के द्वारा ज्ञान प्रदान करने का प्रयास करना चाहिए। यानी कि आप क्या करेंगे, एक शिक्षक के रूप में बच्चों को कैसे गणित पढ़ाएंगे, खेल के द्वारा, गतिविधियों के द्वारा क्या करेंगे, पढ़ाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है शिक्षण प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण तत्व है, कैसा है आपका, गणितीय संप्रेषण। यानी कि जो आपके गणित में इबारती सवाल होते हैं, यानी कि जो आपके लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, उसको हल करने के लिए क्या होता है, आप लोगों के लिए गणितीय संप्रेषण काफ़ी ज़रूरी है। और वो कैसे डेवलप होगा, जब बच्चे आपस में खेलेंगे, गतिविधि करेंगे तो क्या हो जाएगा, बच्चों के अंदर एक गणितीय संप्रेषण का विकास होगा, जिससे बच्चे आसानी से इबारती सवाल यानी कि जो आपके होते हैं लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन उसको हल कर सकेंगे। नेक्स्ट आपका पॉइंट है जो गणित विद्यालय में पढ़ाया जाए वो बच्चों के सामाजिक वातावरण से संबंधित होना चाहिए। यानी कि जो विद्यालय में गणित पढ़ाया जाता है वो कैसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए जो बच्चे के समाज से जुड़ा हुआ हो, ताकि बच्चे उस आसानी से समझ सके, आसानी से उसका हल कर सके। नेक्स्ट आपका पॉइंट है बच्चों को गणित रोचक लगे, इसके लिए गतिविधि जरूरी है। यानी कि बच्चों को गणित कैसा बनाना है, इंटरेस्टेड बनाना है, तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको गतिविधि करानी होगी। तो आप एक शिक्षक के रूप में क्या करेंगे, बच्चों को गतिविधि के माध्यम से सिखाने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट आपका पॉइंट है उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित का मूल्यांकन आप कैसे करेंगे? तो इसमें आपका पहला पॉइंट क्या है, वर्तमान में सतत एवं व्यापक मूल्यांकन द्वारा बच्चों का मूल्यांकन किया जाता है। यानी कि जो आपका अभी प्रेजेंट टाइम में कैसे मूल्यांकन होता है बच्चों का, सीसी, ठीक है, कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन। यहाँ पे आपका फुल फॉर्म लिखा हुआ है सीसी का, कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन। तो अभी क्या होता है, बच्चों का सतत एवं समग्र मूल्यांकन होता है। यानी कि कोई भी एक यूनिट पढ़ाई हुआ उसका बच्चों क्या करते हैं, हम टेस्ट लेते हैं, या फिर उसी में क्या करते हैं हम लोग मौखिक रूप से सवाल पूछते हैं, प्रश्न जवाब करते हैं कि बच्चे कितना चीज़ों को सीखा है या फिर नहीं सीखा है। पहले क्या था कि पहले सिर्फ साल के अंत में परीक्षा होता था या फिर छः माही या फिर तीन माही परीक्षा होता था, लेकिन अब क्या है, एक यूनिट आप लोग पढ़ाई यानी कि एक चैप्टर पढ़ाई हुआ, बच्चों का वर्तमान में क्या कर लेते हैं हम लोग कंटिन्यू ही मतलब चैप्टर खत्म हुआ और उसका टेस्ट ले लेते हैं, या फिर बीच बीच में क्या करते हैं हम लोग मौखिक सवाल के द्वारा भी क्या करते हैं, जांचते हैं बच्चों का कि बच्चे ने इस पाठ को पढ़ा तो क्या सीखा क्या नहीं सीखा। तो ये कैसा है कि आपका एक अच्छा मूल्यांकन होता है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, इसमें बच्चों के सभी पहलुओं पर ध्यान दिया जाता है और समय समय पर कुछ अंतराल पर बच्चों का मूल्यांकन होता रहता है, जिससे बच्चों का विकास का स्तर का पता चलता रहता है। यानी कि जो आपका ये अभी सीसी जो है ये कैसा है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। इससे क्या होता है, थोड़ा थोड़ा अंतराल के बाद क्या होता है, बच्चे का टेस्ट होता रहता है कि बच्चे ने कि बच्चे कितना चीज़ सीख रहे हैं क्या नहीं सीख रहे हैं, और उसके बारे में जानकारी हम लोग प्राप्त कर लेते हैं और इससे बच्चों के विकास का भी स्तर का पता लगता है। और एक शिक्षक के रूप में हम क्या कर सकते हैं, अपने पढ़ाई की चीज़ों में क्या करते सुधार करेंगे, बच्चों को थोड़ा और आसानी से पढ़ाएंगे और आसान सरल तरीके से पढ़ाने का प्रयास करेंगे ताकि बच्चे चीज़ों को और आसानी से समझ सके। तो ये दोनों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, शिक्षक के लिए भी और बच्चों के लिए, क्योंकि हम लोग एक शिक्षक के रूप में क्या कर देंगे, बच्चों को सरल तरीके से पढ़ाएंगे ताकि बच्चे चीज़ों को आसानी से समझ सके। तो ये सीसी काफ़ी ज़रूरी है दोनों के लिए। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, वर्तमान समय में रचनात्मक मूल्यांकन। कैसा मूल्यांकन आपका, रचनात्मक मूल्यांकन, यानी कि फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन पर जोर दिया गया है, ठीक है। ये काफ़ी ज़रूरी है फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन। बच्चे का समय समय पर क्या करना, टेस्ट लेना या फिर उसका जांच करना काफ़ी ज़रूरी है कि बच्चे चीज़ों को सीख रहे हैं कि नहीं सीख रहे हैं। सिर्फ साल के अंत में परीक्षा लेंगे तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, हम चीज़ों को आसानी से नहीं समझ सकते हैं, लेकिन समय समय पर टेस्ट होगा तो हम लोग बच्चे के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि कौन सा बच्चा कैसे पढ़ रहा है, क्या पढ़ रहा है और कितना पढ़ रहा है, या फिर उनको क्या कठिनाई है। तो ये सब के लिए काफ़ी ज़रूरी है फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, मूल्यांकन की प्रविधियाँ निम्न है, यानी कि बच्चों को कैसे कैसे हम लोग टेस्ट ले सकते हैं, फिर कैसे कैसे उसका जांच मूल्यांकन कर सकते हैं। तो आपका पहला क्या हो जाएगा, परीक्षा प्रविधि, यानी कि बच्चों को हम लोग क्या कर सकते हैं, परीक्षा के माध्यम से उसका जांच पड़ताल कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका बच्चों का अवलोकन करके हम लोग जान सकते हैं कि बच्चे क्या चीज़ सीख रहा है, क्या नहीं सीख रहा है, कैसे सीख रहा है, या फिर क्या उनकी कठिनाई है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, छात्रों द्वारा उत्पादित वस्तुएं, जैसे कि आपका फिगर बनाना, मानचित्र बनाना, ये सभी क्या मूल्यांकन की चीज़ें हैं। नेक्स्ट आपका है पड़ताल सूचियाँ। नेक्स्ट क्या आपका है प्राप्तांक अंक, यानी कि एग्जाम में जो भी अंक आते हैं उसके आधार पर भी हम लोग क्या कर सकते हैं, बच्चों का मूल्यांकन करते हैं। लेकिन ये काफ़ी अच्छा मूल्यांकन नहीं होता है कि मार्क्स के बेस पे हम लोग बच्चों का मूल्यांकन करें। नेक्स्ट आपका है अभिलेख, घटना वृत्तांत या फिर डायरी, यानी कि कोई कोई बच्चा क्या होता है, घटना वृत्तांत लिखता है, डायरी लिखता है, तो ये सभी कैसे आते हैं, ये सभी आपके मूल्यांकन के अंतर्गत ही आते हैं। नेक्स्ट आपका है क्रम निर्धारण मान, ठीक है, यानी कि रेटिंग स्केल जो आपका होता है, बच्चों को क्या कर सकते हैं इसमें कुछ मानदंड के आधार पर क्या करते हैं बच्चों के पता लगाते हैं, उसके गुण या फिर योग्यता का पता लगाते हैं कुछ मानदंड के आधार पर, तो ये भी काफ़ी जरूरी मूल्यांकन है। नेक्स्ट आपका अनुसूची हो गया और साक्षात्कार हो गया, ठीक है, ये सब क्या हो गया आपके मूल्यांकन के तरीके हो गए, मूल्यांकन की प्रविधियाँ या फिर विधियाँ इसे बोल सकते हैं जो हम लोग करते हैं। नेक्स्ट आपका आगे पॉइंट है उच्च प्राथमिक स्तर पर सीखने के संकेतक, यानी कि जो बच्चे होते हैं उच्च प्राथमिक स्तर के, उनके सीखने के संकेतक क्या-क्या होते हैं। तो आपका इसमें पहला बिंदु क्या है, संख्याओं के मूर्त विचार से संख्या बोध की ओर अग्रसर हो सके। बच्चे क्या हो सके, मूर्त विचार से संख्या बोध की ओर अग्रसर हो सके, आगे बढ़ सके। नेक्स्ट आपका पॉइंट है संख्याओं के बीच संबंध देखे तथा संबंधों में पैटर्न ढूंढ सके, ठीक है। तीसरा आपका क्या पॉइंट है, चर, व्यंजक, समीकरण, सर्वसमिकाओं आदि से संबंधित अवधारणाओं को समझ सके और प्रयोग कर सके, ठीक है। नेक्स्ट आपका आगे पॉइंट इसमें है वास्तविक जीवन की समस्याओं को हल करने के लिए अंक गणित तथा बीजगणित का प्रयोग कर सके तथा अर्थपूर्ण प्रश्न बना सके, ठीक है। यानी कि जो बच्चे के अंदर जो डेवलपमेंट होता है, यानी कि जो आपका समस्याएं होती है, कैसे कर सके बच्चे उसका अंक गणित या बीजगणित का जो समस्याएं होता है उसे क्या कर सके, एक अर्थपूर्ण तरीके से उसका हल कर सके। नेक्स्ट आपका पॉइंट है त्रिभुज, वृत्त, चतुर्भुज जैसी आकृतियों में सममिति की खोज कर सौंदर्य बोध का विकास कर सके। क्या कर सके बच्चे, त्रिभुज के माध्यम से, सर्कल के माध्यम से, यानी कि वृत्त के माध्यम से, चतुर्भुज के माध्यम से क्या कर सके बच्चे, आकृतियों में क्या खोज सके, समिति खोज सके, सिमेट्री खोज सके और उसका सौंदर्य बोध विकास भी कर सके। यानी आपका यहाँ पे जो सिमेट्री है वो क्या है, इसका सिमेट्री कहने का मतलब क्या हुआ, यानी कोई भी आपका फिगर है उसको ऐसे बराबर भागों में बांटना कि उससे हम लोग क्या कर सके, मतलब, मतलब यहाँ से जो भी यहाँ पे कट किया हम लोग इसको मतलब पलटे तो एक जैसा, मतलब एक ही शेप में आपको दिखाई दे, ये क्या होता है आपका सिमेट्री होता है। नेक्स्ट आपका पॉइंट क्या है आपका, परिमाप, क्षेत्रफल, आयतन के संदर्भ में स्थान संबंधी समझ विकसित कर सके तथा उसके प्रयोग दैनिक जीवन की समस्याओं को हल करने में भी कर सके। यानी आपका जो प्राथमिक उच्च प्राथमिक स्तर के बच्चे होते हैं क्या कर सके, परिमाप, परिमाप के माध्यम से, क्षेत्रफल के माध्यम से, आयतन के माध्यम से क्या कर सके, चीज़ों को समझ सके, अपने अंदर स्पेटियल इंटेलिजेंस का विकास कर सके और अपने दैनिक जीवन में समस्याओं को हल करने में भी इसका प्रयोग कर सके। नेक्स्ट आपका आगे पॉइंट है गणितीय संदर्भ में स्वयं द्वारा खोजे गए निष्कर्षों को तर्कसंगत सिद्ध करने हेतु उचित कारण तथा ठोस तर्क प्रस्तुत करना सीखे। बच्चे क्या सीखे, गणितीय संदर्भ में क्या सीखे बच्चे, स्वयं द्वारा खोजे गए निष्कर्ष को तर्कसंगत सिद्ध करने के हेतु और उचित कारण तथा ठोस के प्रस्तुत करना सीख सके, ठीक है। नेक्स्ट आगे हम बात करेंगे परिवेश से प्राप्त जानकारियों, आंकड़ों को एकत्र कर आरेखीय एवं सारणीबद्ध रूप से प्रस्तुत कर सके तथा उसकी व्याख्या कर सके। बच्चे क्या कर सके, अपने जो भी परिवेश से प्राप्त जानकारी होता है या फिर जो भी वो आंकड़ा को एकत्र करता है उसके माध्यम से क्या कर सके बच्चे अपनी व्याख्या को, अपनी प्रस्तुतिकरण को क्या कर सके, सुधार कर सके। नेक्स्ट आपका पॉइंट है सीखने की योजना, ठीक है। आइए हम लोग जानते हैं, सबसे पहले जानेंगे इसमें सीखने की योजना में गणित को बच्चों के पूर्व ज्ञान से संबंध स्थापित करके सिखाना चाहिए। यानी कि आप एक शिक्षक शिक्षक रूप में क्या करेंगे, बच्चों को गणित को कैसे सिखाएंगे, प्री नॉलेज यानी कि जो प्रीवियस नॉलेज बच्चे का होता है उसे जोड़ेंगे और नए ज्ञान को स्थापित करने का प्रयास करेंगे। यानी कोई भी टॉपिक को पढ़ाएंगे तो आप एकाएक सिर्फ उस टॉपिक को नहीं पढ़ाएंगे। कैसे पढ़ाएंगे आपको, सबसे पहले उसके बच्चों को पिछले नॉलेज के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे कि बच्चे क्या जानते हैं उस टॉपिक के बारे में, फिर आप धीरे धीरे उसमें आगे बढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है गणित सीखने का निश्चित क्रम है। जो आपका गणित सीखने का क्या एक निश्चित क्रम होता है, पहले ठोस वस्तुओं के साथ काम करेंगे, ठीक है, यानी कि बच्चों को ठोस वस्तुओं को दिखाएंगे, चित्रों के साथ काम करेंगे यानी चित्र को भी बच्चों को दिखाएंगे, बाद में संकेत या प्रतीक के माध्यम से काम करना क्या हो जाएगा, बच्चों के लिए आसान हो जाएगा, बच्चे चीज़ों को आसानी से सीख सकेंगे। तो पहले वस्तु को दिखाएंगे, फिर चित्र भी दिखाएंगे, नेक्स्ट क्या करेंगे, बच्चों को सिंबल या प्रतीक के बारे में बताएंगे। ये क्या होगा, गणित का एक क्रम होता है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है बच्चों को कोई भी अवधारणा पढ़ाने से पहले एक शिक्षक पाठ्य योजना यानी कि जो आपके लेसन प्लान होते हैं तैयार करते हैं, ताकि हम लोग क्या कर सके, बच्चों को सही ढंग से सही ढंग से क्या कर सके, चीज़ों को प्रस्तुत कर सके, पाठ को सही ढंग से बच्चों को बता सके। तो किसी भी शिक्षक के लिए क्या है, पाठ्य योजना काफ़ी ज़रूरी है और ख़ासकर बच्चों के लिए, ताकि बच्चे को हम लोग सही ढंग से उस लेसन के बारे में जानकारी दे सके। नेक्स्ट आपका इसमें क्या है, जो आपका लेसन प्लान होता है उसमें क्या क्या होता है आपका, इसमें बच्चों को हम क्या करते हैं, पूर्व ज्ञान का टेस्ट लेते हैं यानी कि परीक्षण करते हैं। और नेक्स्ट क्या करते हैं हम लोग इसमें नवीन प्रयोग यानी कि नई नई विधियों के माध्यम से बच्चों को क्या कर सकते हैं, चीज़ों को बताते हैं, चीज़ों को समझाते हैं ताकि बच्चे इसको सीख सके। नेक्स्ट आपका है नवीन ज्ञान एवं पूर्व ज्ञान एवं अनुभवों में संबंध स्थापित करते हैं, ठीक है, यानी कि बच्चों को क्या करते हैं, नए ज्ञान देते हैं और पिछले ज्ञान से क्या करते हैं, जोड़ते हैं और अपने अनुभव के माध्यम से चीज़ों को बताते हैं ताकि बच्चे चीज़ों को आसानी से सीख सके। और बच्चे में इसमें बहुत सारे प्रश्न करते हैं, ठीक है, बहुत सारे टॉपिक उसमें डिटेल में हम लोग पढ़ाते हैं एक शिक्षक के रूप में, और लास्ट में बच्चों को सारांश भी बताते हैं। और उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, बच्चों का बोधात्मक प्रश्न के माध्यम से बच्चों को चीज़ों के बारे में हम लोग पूछते भी हैं कि बच्चे क्या चीज़ सीखे, क्या चीज़ नहीं सीखे, और अगर इसमें सही ढंग से बच्चे नहीं सीखे हैं तो फिर से हम उस पाठ को दोहराते हैं। और लास्ट में इस तरह हम लोग क्या करते हैं, लेसन प्लान बच्चों के लिए बनाते हैं और बच्चों को इसके माध्यम से हम लोग क्या करते हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं। तो ये थे आपके आज के इकाई वन मेथड पेपर के। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, और अगर आप चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले।